Dear children, in this video I am going to explain you the third chapter of your English translation book Is, Am, Are, Was and Verb. Is, Am, Are, Was and Were called be verbs. तो जहाँ पर भी आप बी वर्ब्स देखते हैं तो आपको क्या करना है, वहाँ पर आपको प्रेजेंट टेंस में क्या यूज़ करना है, is एम आर का यूज़ करना है और पास्ट टेंस में किसका यूज़ करना है, वॉज एंड वर का। यानी कि जो बी वर्ब्स हैं वो कौन से होते हैं, is am are, was and were, will shall, ये सब क्या कहलाते हैं, ये बी वर्ब्स कहलाते हैं। हिंदी वाक्यों में अंत में प्राय आपने देखा होगा जितने भी हिंदी के सेंटेंस होते हैं उनके लास्ट में अगर क्या आ रहा है, उनके लास्ट में अगर क्या आ रहा है, हूँ, है, तो आपको क्या यूज़ करना है, is M R का यूज़ करना है। अगर है है तो है के लिए आप किसका यूज़ करेंगे, इज़ का, हूँ के लिए किसका यूज़ करेंगे, एम का, और है के लिए किसका यूज़ करेंगे, आर का। सिमिलरली अगर था या थी है तो था थी के लिए हम किसका यूज़ करेंगे, वॉज का, और थे के लिए हम किसका यूज़ करेंगे, वर का, थे के लिए हम वर का यूज़ करेंगे। यानी कि जहाँ पर भी है, हूँ, है आ रहा है वहाँ पर आप is M R का यूज़ करेंगे, और जहाँ पर भी था थी थे के यूज़ आता है तो यहाँ पर वॉज एंड वर का यूज़ करेंगे। अब देखिए कौन से प्रोनाउन के साथ हम आ, कौन से हेल्पिंग वर्ब का या बी वर्ब का हम यूज़ करते हैं। Let's see, आई के साथ हम हमेशा, आई के साथ जहाँ पर भी आई होता है तो उसके साथ आई क्या है, आई के साथ हम हमेशा एम का यूज़ करेंगे। ये देखिए आई है तो आई के साथ किसका यूज़ करेंगे, एम का। प्रेजेंट में हम एम का यूज़ करेंगे और पास्ट में किसका यूज़ करेंगे, वॉज। सिमिलरली ही शी है तो सिंगुलर वो प्रेजेंट में हम इसका यूज़ करेंगे ही शी के साथ, और पास्ट है तो हम वॉज का यूज़ करेंगे। You we क्या होते हैं, ये प्लूरल होते हैं और इनके साथ हम प्रेजेंट में आर का यूज़ करेंगे और पास्ट में हम वर का यूज़ करेंगे। Let's see affirmative statement. Affirmative में क्या होता है, अफर्मेटिव क्या में क्या होता है, सब्जेक्ट के बाद is am are was were, यानी कि अगर सब्जेक्ट है, अफर्मेटिव का रूल क्या होता है कि आपको सब्जेक्ट के बाद क्या लगाना होता है, सब्जेक्ट के बाद आपको is M R, यानी कि पहले क्या होता है सब्जेक्ट प्लस फिर इसके बाद क्या करना है आपको is M R. अगर प्रेजेंट टेंस है तो आप is M R का यूज़ करेंगे और पास्ट है तो वॉज वर का यूज़ करेंगे। जैसे अगर ही ही और शी है तो आप किसका यूज़ करेंगे, इज़ का, आई है तो आप एम का, और you we है तो आप किसका यूज़ करेंगे, आर का। यानी कि उसके बाद जो भी आप एडजेक्टिव लिखना है, जो भी आपको नाउन लिखना है वो आप यूज़ करेंगे। यानी कि अफर्मेटिव का रूल क्या होता है, पहले सब्जेक्ट, फिर is M R, फिर उसके बाद जो भी एडजेक्टिव यानी क्वालिटी वर्ड्स हैं जो क्वालिटी बताते हैं, फिर कोई भी नाउन, नाउन यानी कि नेम दे रखा है किसी पर्सन, प्लेस, एनिमल, थिंग का जो भी दे रखा है वो आप करेंगे। अफर्मेटिव का ये रूल होता है। So let's see the example of affirmative. देखिए जैसे ये क्या लिखा है, I am Lisa, यहाँ पर क्या लिखा है? I am Lisa, तो आई क्या हो गया? ये सब्जेक्ट हो गया। एम क्या है? ये बी वर्ब्स है। और लीजा क्या है यहाँ पर? ये नाउन है। तो मैंने अभी आपको बताया कि जो अफर्मेटिव के रूल क्या होते हैं, पहले सब्जेक्ट, फिर बी वर्ब्स और उसके बाद नाउन या फिर एडजेक्टिव। तो ये I am Lisa क्या हो गया? अफर्मेटिव में पहले सब्जेक्ट, फिर बी वर्ब, फिर नाउन या फिर एडजेक्टिव। अब निगेटिव में क्या होता है? आपको निगेटिव में क्या करना होता है कि सब्जेक्ट के बाद, जैसे अभी क्या था, सब्जेक्ट के बाद आपको is Am Are और Was were के बाद नॉट लगाना होता है। जैसे फॉर एग्जांपल he is, तो यहाँ पर क्या लगेंगे? इसके बाद नॉट आ जाएगा। यहाँ फिर जो भी आपको लिखना है, he is not lame, he is not blind, जो भी आपको लिखना है, तो ये क्या हो गया? लेम क्या हो गया? एडजेक्टिव हो गया। अगर यहाँ पर, यहाँ पर अगर दे होता तो क्या हो जाएगा? दे होगा तो क्या हो जाएगा? यहाँ पर दे के साथ हम क्या यूज़ करेंगे? दे के साथ हम आर का यूज़ कर लेंगे, क्योंकि दे क्या है? प्लूरल, तो दे के साथ आज आर हो जाएगा। They are not blind, तो ब्लाइंड क्या है? ये एडजेक्टिव है। तो इसके रूल क्या होते हैं कि पहले सब्जेक्ट, फिर बी वर्ब्स, फिर नॉट, फिर जो भी एडजेक्टिव या फिर नाउन दे रखा है वो। अगर मान लो यहाँ पर हम वॉज के एग्जाम्पल बताएं, अगर आई है तो क्या हो जाएगा? आई सिंगुलर है या फिर ही भी सिंगुलर है तो क्या हो जाएगा? He was not blind, यानी कि सिंगुलर के साथ वॉज आएगा, फिर नॉट, फिर ब्लाइंड। अगर यहाँ पर प्लूरल होता तो क्या हो जाएगा? दे, दे अगर मान लो दे होता या वी होता तो क्या हो जाएगा? वी, वी के साथ were, we were not blind. यानी कि आपको क्या करना है, अफर्मेटिव में क्या होता है? सब्जेक्ट, सब्जेक्ट के बाद अगर प्रेजेंट टेंस है तो is Am Are का यूज़ करेंगे, ही शी है तो is, आई के साथ एम और you we दे जो प्लूरल है उनके साथ आर अफर्मेटिव में। और अगर पास्ट टेंस है तो ही she it I के साथ वॉज यूज़ करेंगे और you we दे के साथ वर। अगर निगेटिव है तो निगेटिव में क्या हो जाएगा? सब्जेक्ट के बाद is Am Are के साथ हम नॉट का यूज़ करेंगे प्रेजेंट में, और अगर पास्ट है तो वॉज के साथ not singular में और प्लूरल के साथ not were, plural कौन सा है? वर, वर के साथ नॉट का यूज़ करेंगे। इंटेरोगेटिव में क्या होता है कि बी वर्ब्स पहले आते हैं। इंटेरोगेटिव में क्या होता है? सब्जेक्ट से पहले हम बी वर्ब का यूज़ करते हैं। जैसे प्रेजेंट टेंस है तो is Am Are पहले आ जाएंगे, प्रेजेंट टेंस है तो पहले is Am Are लिखेंगे, is Am Are पहले लिखेंगे, और पास्ट है तो वॉज वर पहले लिखेंगे, उसके बाद सब्जेक्ट यानी कि is ही, फिर उसके बाद ब्लाइंड, is he blind. तो ये क्या हो गया? पहले हमने क्या लिखा? इज, उसके बाद सब्जेक्ट, उसके बाद जो भी एडजेक्टिव या नाउन है वो। अगर मान लो यहाँ पर पास्ट टेंस होता तो क्या हो जाएगा? वॉज ही ब्लाइंड, यानी कि वॉज हम पहले लिख देंगे। और अगर इसकी जगह हम प्लूरल होता तो प्लूरल में क्या लिखेंगे? प्लूरल में जैसे Are they blind. तो ये क्या हो गया रूल में, पहले क्या आ गया बी वर्ब, फिर सब्जेक्ट, फिर एडजेक्टिव। सिमिलरली अगर पास्ट टेंस होता तो क्या हो जाता, वर दे ब्लाइंड। तो यहाँ पर क्या हो गया, ये पहले क्या आएगा बी वर्ब्स, फिर सब्जेक्ट, उसके बाद फिर एडजेक्टिव। अगर मान लो डब्ल्यू एच क्वेश्चन वर्ड होते हैं तो क्या हो जाता है, व्हाट, हु, पहले हम क्या लिखते हैं डब्ल्यू एच वर्ड लिखते हैं, उसके बाद हम is Am Are be verbs का यूज़ करेंगे, उसके बाद सब्जेक्ट, उसके बाद जो भी एडजेक्टिव दे रखा है वो करेंगे। Let's see the example of W H word. जैसे हु, इधर देखिए पहले डब्ल्यू एच वर्ड आया, उसके बाद आर क्या है बी वर्ब, उसके बाद जो भी सब्जेक्ट दे रखा है। अगर एडजेक्टिव दे रखा है तो करेंगे, नहीं दे रखा तो नहीं लिखेंगे। और अब मान लो अगर दोनों आ जाए इंटेरोगेटिव निगेटिव तो क्या हो जाएगा, पहले हम is Am Are का यूज़ करेंगे, is Am Are Was were का यूज़ करेंगे, फिर सब्जेक्ट, यानी कि अगर दोनों ही आ जाते हैं इंटेरोगेटिव निगेटिव तो पहले is Am Are और जो भी Was were दे रखे हैं आगे, फिर उसके बाद सब्जेक्ट, उसके बाद फिर नॉट, उसके बाद जो भी एडजेक्टिव दे रखा है वो आ जाएगा। अब देखिए इसके एग्जाम्पल और देखिए, इसमें इसके एग्जाम्पल देखिए, ये मेज़ पर है तो लास्ट में क्या आ रहा है, है, मैंने बताया कि जहाँ पर भी है आता है वहाँ पर आपको क्या लिखना है इज़, तो क्या हो जाएगा it is on the table. संतरे कहाँ हैं, तो ये डब्ल्यू एच वर्ड क्वेश्चन है, कहाँ, कहाँ के लिए हम वेयर करेंगे, हैं हैं तो आर, क्योंकि प्लूरल की बात हो रही है तो वेयर आर दी ऑरेंजेस। वे स्टूल पर हैं, हैं जहाँ पर भी हैं वर्ड आए वहाँ पर आपको आंख मीच के आर लगाना है क्योंकि प्लूरल की बात हो रही है, और वे हम दे कहते हैं, they are on the stool. कल स्कूल बंद था, मैंने बताया था थी के लिए हम क्या यूज़ करेंगे वॉज, और थे के लिए हम क्या यूज़ करेंगे वर। तो कल स्कूल बंद था तो क्या होगा द स्कूल वॉज, क्योंकि वॉज आएगा क्लोज यस्टरडे। अब मैं स्कूल में नहीं था तो मैं यानी कि आई और था के लिए वॉज का यूज़ होगा, फिर क्योंकि निगेटिव है तो वॉज के साथ not, I was not in the school. अब प्लूरल के लिए थे आता है तो वी, तो वी प्लूरल है तो वर यूज़ करेंगे, we were निगेटिव है तो नॉट हो जाएगा एट द होम। हम पार्क में थे, ये क्या है, ये भी प्लूरल है, थे आ रहा है तो वर का यूज़ होगा, अफर्मेटिव है तो we were in the park. So let's see the exercise related to be verbs. तुम्हारे भाई बहन कहाँ हैं, तो क्या हो जाएगा यहाँ पर कहाँ हैं, तो अब डब्ल्यू एच वर्ड ये इंटेरोगेटिव है तो क्या हो जाएगा where are your brothers and sister. क्या आपके माता पिता घर पर हैं, हैं तो आर आएगा, are your parents at home. नहीं वे घर पर नहीं है, no they are not at home. वह क्रीड़ा क्षेत्र में है, दे आर इन द क्रीड़ा क्षेत्र मीन्स प्ले ग्राउंड, प्ले ग्राउंड। अब देखिए क्या तुम्हारा इसमें था का देखिए चंद्रा, चंद्रमा आकाश में था, जहाँ पर भी था आएगा वहाँ पर आपको वॉज का यूज़ करना है, तो the moon was in the sky. क्या तुम्हारा कोट ढीला नहीं था, तो क्या होगा ये इंटेरोगेटिव है तो पहले हम बी वर्ब यानी कि वॉज का यूज़ करेंगे, फिर सब्जेक्ट क्या है योर कोट, फिर नॉट, फिर लूज, तो क्या हो जाएगा was your not coat loose. यहाँ पर, यहाँ पर क्या आएगा क्वेश्चन मार्क लगा देंगे हम। फिर तुम्हारे छोटे भाई के खिलौने कहाँ थे, तो where were your little, little brothers toys, क्योंकि थे है तो थे में हम वर यूज़ करेंगे। So I hope you understand use of be verbs.